नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hypertension के बारे में, जो कि high blood pressure. So high blood pressure क्या है और hypertension क्या है, hypertension के symptoms क्या है, hypertension की treatment और क्योर कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो hypertension और जो high blood pressure, ये इंडिया की मतलब बहुत ही कॉमन एक बीमारी, बहुत सारे लोगों में, 10 मिलियन लोग में ये हर साल पाए जाते हैं और बहुत ही कॉमन बीमारी है। तो बेसिकली ये एक ऐसा डिजीज़ है, इसको प्रिटेंड करना, मतलब जानना कि किसी को हार्ट hypertension है या नहीं, high heart beat, high heart rate, उस रिलेटेड प्रॉब्लम तो ठीक है, मगर hypertension और high blood pressure है या नहीं ये जानना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि कोई सिम्टम ऐसे होता नहीं है बिगिनिंग में। तो लोगों को तभी पता चलता है जब इसके चलते कोई बड़ा बीमारी सिचुएशन हो जाए, जिसको स्ट्रोक या हार्ट फेल बोलते हैं, ऐसा कुछ हो जाए, तब जाके लोगों को पता चलता है कि हाँ ये पर्सन, ये इंसान हार्ट high blood pressure की बीमार मरीज़ थे। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक पर्टिकुलर एज के बाद एक लिमिटेड रेगुलर इंटरवल में blood pressure को मॉनिटर करना। blood pressure नॉर्मली देखो, blood pressure क्या होता है इसके बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद बाकी की चीज़ें डिस्कस करेंगे। blood pressure जो है, हार्ट ब्लड पंप करता है और ये ब्लड सिर्फ हार्ट यहाँ पर सिचुएटेड है ऊपर शरीर के यहाँ पर, तो यहाँ से ब्लड जब पंप करता है तो ब्लड जो है सारी शरीर के सारे सेल्स में पहुँचेगा, तो दिमाग में भी जाएगा, वो पैर में भी जाएगा, बॉडी के हर एक हिस्से में वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो हार्ट का काम होता है एक पंप की तरह, जैसे कि पंप, वाटर पंप, वाटर को पंप करता है और नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे बाकी सारे जगह पे पहुंचाता है। हार्ट का भी रोल वही है, ब्लड को पंप करना। तो जब भी हार्ट ब्लड को पंप करता है, ब्लड ट्रेवल करता है ब्लड वेसल्स के जरिए, तो जो पाइपलाइन सिस्टम है बॉडी में ब्लड वेसल्स, उसके जरिए ट्रेवल करता है, तो वो ब्लड जो है ब्लड वेसल की दीवार में एक प्रेशर अप्लाई करता है, उसी को हम जो है blood pressure बोलते हैं। अब ये जो प्रेशर है ये दोनों चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। एक तो है कि कितना ब्लड हार्ट पंप कर रहा है, तो ब्लड जितना ज़्यादा ब्लड पंप करेगा हार्ट, उतना blood pressure बढ़ेगा। और दूसरी बात यह भी है कि आर्टरी जो जो कि पाइपलाइन है ब्लड ट्रांसफ़र होने के लिए, आर्टरी एंड वेन्स में से ये ट्रांसफ़र होता है, आर्टरी पर्टिकुलरली जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ट्रेवल करता है, तो वो आर्टरी आर्टरी जो पाइपलाइन हम बोल रहे हैं उसका कितना थिकनेस है, अगर वो नैरो हो गया, थिन हो गया, तो प्रेशर बढ़ बढ़ जाएगा ऑटोमेटिकली। एक पाइप अगर अगर आप ऐसे थिक पाइप लो तो पानी का प्रेशर कम आएगा, थिन लो तो प्रेशर ज़्यादा आएगा, वही बात होता है। तो आर्टरी का जो डायमीटर है वो अगर थिन हो गया तो प्रेशर बढ़ जाएगा, वो थिक हो गया तो प्रेशर कम हो जाएगा। तो यही बात होती है, दोनों चीज़ के ऊपर blood pressure डिपेंड करता है। और जब भी हम blood pressure को देखते हैं तो ऐसे लिखा होता है कि दो वैल्यू होता है, राइट, 120/80।
M M H G ऐसे लिखा रहता है, वन ट्वेंटी बाई एट्टी ऐसे। तो ये जो blood pressure होता है ऊपर वाला जो हम देखते हैं वो हाई ज़्यादा रहता है, नीचे वाला थोड़ा कम रहता है। वन ट्वेंटी बाई एट्टी जो है वो, आ, मतलब वो आइडियल blood pressure है। Ideal age, ideal gender, ideal सब कुछ नॉर्मल रहने पर वो प्रेशर रहना चाहिए। एज के साथ साथ blood pressure ज़्यादा होने होता ही है, तो उस हिसाब से थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन प्रेशर में आता है। जैसे कि एक सिक्सटी ईयर्स एज मेल की बात करें तो उनको अगर blood pressure ऐसा आ रहा है कि वन थर्टी बाई नाइन्टी, उसको भी नॉर्मली कहा जाएगा, ज़्यादा नहीं माना जाएगा। मगर एक नॉर्मल मतलब सत्रह साल के एक लड़के का अगर blood pressure one thirty by ninety आए तो उसको हाई माना जाएगा। तो एज के हिसाब से उसको चेंज करते हैं। मगर नॉर्मली high blood pressure तभी बोला जाता है जब इसका वैल्यू वन फोर्टी बाई नाइन्टी को क्रॉस करे। वन फोर्टी बाई नाइन्टी ऐसा हो गया तो उसको हम हाई बोलेंगे। ऊपर वन फोर्टी से ज़्यादा हो गया तो हाई बोलेंगे, नीचे नाइन्टी से ज़्यादा होगा तो हाई बोलेंगे। अभी बात यह रहता है कि ये जो blood pressure, ये दोनों अलग अलग वेरिएंट्स, ऊपर को सिस्टोल नीचे को डायस्टोल बोलते हैं। सिस्टोल और डायस्टोल क्या होता है? जब हार्ट ब्लड को पंप करता है तो ब्लड जब बीट के टाइम पे पहले दफ़ा ब्लड निकलता है और आर्टरी वॉल में जो प्रेशर अप्लाई करता है वो सिस्टोल हो गया। और दो हार्ट बीट का जो मतलब हार्ट ऐसे बीट किए फिर से रिलैक्स हुआ, बीट मतलब कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन, वो दोनों बीट के बीच का जो प्रेशर रहता है उसको डायस्टोलिक प्रेशर बोलते हैं। तो सिस्टोलिक प्रेशर जब प्राइमरीली हार्ट ब्लड फ्लो हो रहा है और आर्टरी वॉल में प्रेशर अप्लाई कर रहा है, एक्सर्ट कर रहा है, तो उसका प्रेशर ज़्यादा ही रहेगा वन एट्टी, वन ट्वेंटी सॉरी, और नीचे का जो डायस्टोलिक प्रेशर है वो कम होगा एट्टी। तो one twenty by eighty that is a normal value. अब ये वैल्यू चेंज होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये वन ट्वेंटी से वन थर्टी हो गया और नीचे नाइन्टी हो गया, एट्टी फाइव, एट्टी सिक्स, नाइन्टी तक नॉर्मल अगर एज ज़्यादा है तो, अदरवाइज ये डिफरेंट वैल्यूज डिफरेंट चीज़ें कहलाएंगे। तो चलिए अब बात करते हैं कि कौन सी वैल्यू हार्ट जो blood pressure की वैल्यू को हम बोलेंगे ज़्यादा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हार्ट जो blood pressure, blood pressure की वैल्यू एज के ऊपर डिपेंड करता है। अगर कम एज है नॉर्मल मतलब twenty, twenty five years age, thirty years of age तक अगर देखें तो blood pressure one twenty by eighty होना चाहिए। उससे ज़्यादा है तो हम माइल्डली, मतलब अगर उससे एक सौ पच्चीस हो गया, नीचे eighty two eighty four, eighty five हो गया तो उसका हम माइल्डली hypertension बोल, बोलेंगे। और उसका अगर ऊपर वन थर्टी क्रॉस कर गया, नीचे नाइन्टी क्रॉस कर गया तो वो आ, मतलब मॉडरेट और हाईली hypertension पेशेंट बोला जाएगा। तो ये होता है नॉर्मल वैल्यूज और नॉर्मल वैल्यू से डेविएशन। और ये डेविएशन hypertension भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। हाइपर मतलब ज़्यादा, हाइपो मतलब कम। हाइपोटेंशन भी हो सकता है जब blood pressure नॉर्मल से गिर जाए, हाइपर जब नॉर्मल से ज़्यादा हो जाए। बात कर लेते हैं कि hypertension के रिस्क फैक्टर्स क्या है, मतलब high blood pressure के रिस्क फैक्टर्स क्या हो सकता है। रिस्क फैक्टर्स तभी होगा जब भी high blood pressure के साथ साथ किसी इंसान में कोलेस्टेरॉल का मात्रा ज़्यादा है। ब्लड में कोलेस्ट्रॉल अगर ज़्यादा है या फिर लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन एलडीएल की मात्रा ज़्यादा है, एचडीएल का मात्रा कम है, तब जाके वो बहुत अलार्मिंग सिचुएशन बनता है, क्योंकि लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो है ब्लड वेसल के अंदर प्लाक फॉर्म करता है, उससे ब्लड क्लॉग हो जाता है, उससे supply of blood to the brain और हार्ट नहीं मिलता, जिससे कि स्ट्रोक हो सकता है, जिससे कि हार्ट फेलियर हो सकता है। तो वही कारण होता है कि ज़्यादातर लोगों को तभी पता चलता है कि उसमें high blood pressure है, जब जाके कुछ ऐसा इंसिडेंट बनता है, एक अटैक हो जाता है, उसके बाद टेस्ट करने के बाद पता चलता है कि हाँ हाई कोलेस्ट्रॉल था, हाई एलडीएल था, लो एचडीएल था और blood pressure भी हाई था। तो blood pressure सबसे रिस्क फैक्टर तभी होगा जब कोलेस्टेरॉल पाया जाता है तो। और सेकंड जो थिंग है कि एज, एज के साथ साथ blood pressure बढ़ता है। थर्ड थिंग है जेनेटिक्स। अगर फैमिली हिस्ट्री है आपके high blood pressure की, बीपी की, hypertension की, तो उसमें भी आपको देखना चाहिए। फोर्थ थिंग होता है आपका जो एज, जेंडर। बेसिकली ये blood pressure ज़्यादा मेल्स मतलब लोगों को होता है देन औरत, तो ये एक और बात होता है। और फिफ्थ थिंग जो होगा आपके lifestyle. अगर lifestyle ऐसा हो कि आप ज़्यादा रॉ नमक कंज्यूम करते हो, ओके, और कोई भी खाने में नमक ज़्यादा लेते हो, एक्सरसाइज ठीक से नहीं करते हो, और उसके साथ साथ स्मोकिंग करते हो, उसके साथ साथ अल्कोहल ज़्यादा कंज्यूम करते हो, तो उसके साथ भी blood pressure जो है वो बढ़ जाएगा। तो ये नॉर्मली blood pressure का बढ़ने का कुछ कुछ रीजंस है। अपार्ट फ्रॉम दैट ये सारे रीजंस आपके ऊपर डिपेंडेंट है, आप इसको चाहे तो regulate कर सकते हो। कुछ कुछ जगह ऐसे भी हो सकता है कुछ मेडिसिन लेने के साथ साथ blood pressure बढ़ सकता है, कुछ डिजीज़ में blood pressure बढ़ सकता है, वो बात भी हम बात कर लेते हैं। पहली बात तो है अगर किडनी डिजीज़ में blood pressure रहता है, किडनी का कोई प्रॉब्लम होता है, क्योंकि किडनी का काम होता है यहाँ पर वाटर बैलेंस करना बॉडी में, और जो यूरिन जनरेट होता है यूरिया को यूरिन में कन्वर्ट करके बॉडी से बाहर निकालना, वो काम होता है। तो उसमें भी फिल्ट्रेशन में अगर प्रॉब्लम आए तो blood pressure चेंज हो सकता है, यहाँ पर blood pressure बढ़ सकता है। दूसरी बात तो है मेडिसिन, जैसे कि अगर आप स्टेरॉइड्स लो कोई कारण, किसी भी रीजंस की वजह से, अगर कोई जैसे कि कुछ बीमारी होता है लूपस, कुछ जो जो लूपस हो गया एक example of auto immune disorders, जहाँ पर खुद की इम्यून सिस्टम खुद ही के सेल्स के ऊपर अटैक करने लगता है, तो उस सारे बीमारी में बहुत सारे मेडिकेशंस जो हैं वो स्टेरॉयडल मेडिकेशंस होता है, तो स्टेरॉयड लेने पर भी blood pressure बढ़ सकता है। वैसे स्मोकिंग blood pressure को बढ़ावा देता है, और उसके साथ साथ कैफीन, अगर आप कॉफ़ी पीते हो, ज़्यादा कैफीन कंज्यूम करते हो किसी भी मोड में, वो भी blood pressure को आपको बढ़ा देगा। तो ये सारी चीज़ है blood pressure को बढ़ाता है, जो कि non related to your regular activity, मगर वो भी आप कंट्रोल कर सकते हो अपने हिसाब से। तो चलिए अब बात करते हैं कि blood pressure की सिम्टम्स, hypertension की सिम्टम। मैंने पहले ही बताया कोई सिम्टम ऐसा होता नहीं है, इसलिए लोगों को पता नहीं चलता। बेसिकली होता नहीं है, ठीक नहीं है, लोग इसको जाँच नहीं पाते। बेसिकली symptoms बहुत कॉमन होते हैं, अलग अलग सिम्टम्स है, जैसे कि आपको हार्ट रेट में कुछ प्रॉब्लम नज़र आना, आपको गैस्पिंग होना, उसके साथ साथ आपको ऐसा हो सकता है कि थोड़ा बहुत स्टेयर्स चल रही है, मतलब सीढ़ी चढ़ रही है तो आपको ऐसा लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा काम करना पड़ रहा है, ऐसा एक एक फीलिंग होना, टायर्डनेस जैसा रहना और एक, एक जैसे कि एक करंट और वोल्टेज जैसा दौड़ना थ्रू नेक, ये सारी चीज़ें high blood pressure के एक लक्षण होता है। और जो जैसे कि आपको गर्मी ज़्यादा लगना, ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड होता है। बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होना, पर्टिकुलरली आर्म पिट वगैरह में, नॉर्मल टाइम पे स्वेटिंग तो अच्छा है, मगर जहाँ पर लोगों की स्वेटिंग नहीं हो रहा आपको स्वेटिंग हो रहा है, ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड है kind of symptom with high blood pressure, जिसको आप नज़रअंदाज मत कीजिए। अगर ऐसा सिम्टम्स हो रहा है, हेडेक हो सकता है, थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है आंख में, ये सारी चीज़ blood pressure के symptoms, high blood pressure, hypertension के सिम्टम्स है। नॉर्मली तो high blood pressure और hypertension आपको ऐसा कुछ प्रॉब्लम आपको नहीं फेस करना पड़ेगा क्योंकि वो कंट्रोलेबल हो जाएगा। अगर आप में कोलेस्टेरॉल ब्लड में ज़्यादा है, एलडीएल ज़्यादा है, तो जाके ये बहुत डेंजरस हो सकता है, आपको हार्ट अटैक हो सकता है, मैसिव हार्ट अटैक हो सकता है, डेथ भी हो सकता है। तो इसीलिए अगर किसी को high blood pressure हो तो ऑब्वियसली आपको उसको जांच हर एक मतलब एक महीने में आप जांच करें, मेडिसिन ले, अगर वो बॉर्डर लाइन मतलब बहुत ज़्यादा है तो मेडिसिन लेना चाहिए, बॉर्डर लाइन है तो आप एक्सरसाइज करें रेगुलर, ज़्यादा से ज़्यादा फ्लूइड इंटेक करें, कैफीन नहीं फ्लूइड, अलग तरीके का फ्लूइड और फ्रूट्स वेजिटेबल्स कंज्यूम करें तो जाके ये regulate हो जाएगा। एक्सरसाइज करें रेगुलर तो जाके regulate हो सकता है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपका एज ज़्यादा है, सिक्सटी प्लस ईयर्स एज है, या फिर आपका पेरेंट्स का एज है सिक्सटी प्लस एज है, तो तब जाके आपको रेगुलरली blood pressure जो मॉनिटर करना चाहिए। और उसके साथ साथ आपको ये भी देखना चाहिए कि उनका कोलेस्ट्रॉल लेवल क्या है। कोलेस्ट्रॉल लेवल अगर बढ़ जाए blood pressure के साथ साथ तो अलार्मिंग है, तो आपको रेगुलरली मॉनिटर करना है। अदरवाइज कोलेस्ट्रॉल अगर नहीं है तो भी फाइन, आप रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए, अच्छे हेल्दी lifestyle फॉलो कीजिए, तो blood pressure को आप regulate कर सकते हो। बात कर लेते हैं high blood pressure की मेडिकेशन और treatment के बारे में। देखो, high blood pressure और hypertension की treatment बहुत सिंपल सा है, आपका मेडिकेशन अवेलेबल है हमारे पास, जिससे कि हम इजीली ट्रीट कर सकते हैं, जो blood pressure को regulate कर देगा, कंट्रोल कर देगा। तो वो मेडिकेशन हर रोज लेना है। अगर किसी को high blood pressure आ गया, एज बहुत ज़्यादा है, तो लाइफ लॉन्ग वो मेडिकेशन लेना पड़ेगा, क्योंकि there is no cure for high blood pressure, there is no cure for hypertension. तो आपको मेडिकेशन लेना है ताकि वो blood pressure आपके अंडर कंट्रोल रहे, आप उसको मैनेज कर पाओ, दैट्स इट। और ड्यूरिंग high blood pressure आपको सॉल्ट किसी भी प्रकार के कंज्यूम नहीं करना है, ओके, और रेगुलर हेल्दी lifestyle फॉलो करना है और blood pressure को मॉनिटर रेगुलरली करना चाहिए। यही बात है एंटी जो high blood pressure की मेडिकेशन है। उसके साथ साथ कुछ आ, मतलब अगर कोई बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव रह रहा है तो उनको ट्रैंकुलाइजर भी दिया जाता है, कुछ कुछ मेडिकेशन दिया जाता है जिससे स्लीप मेडिकेशन हो, उससे भी ये चीज़ धीरे धीरे कंट्रोल होने लगता है। तो that is all kind of like treatment which is there to minimize the effect of hypertension, मगर इसका हंड्रेड परसेंट क्योर पॉसिबल नहीं है। और अगर आप देखो तो दस मिलियन लोगों को हिंदुस्तान में हर साल high blood pressure होता है, hypertension डिटेक्ट होता है। उनमें से बहुत सारे लोग तभी डिटेक्ट होता है जब एक अटैक हो गया या फिर स्ट्रोक हो गया या फिर प्राइमरी कुछ कोरोनरी हार्ट फेलियर हो गया, तो इस रिलेटेड होने के बाद ही पता चलता है। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है छोटे छोटे जो बॉडी की सिग्नल्स जो एज ए सिम्टम आपके सामने आ रहा है उसको डिटेक्ट करना चाहिए, देखना चाहिए उसको, क्योंकि बीपी चेक करना, blood pressure चेक करना कोई भी मेडिसिन शॉप आपको कर देगा, ज़्यादा प्राइस भी नहीं लेते हैं। घर पे आप खरीद कर रख सकते हो बीपी मॉनिटर, अभी तो इलेक्ट्रॉनिक मॉनिटर आ गया, मगर फिर भी उसमें दो तीन बार चेक करना, क्योंकि उसका उसका जो वैल्यू है वो बहुत वैरी करता है। तो आप चेक करना दो तीन बार, उससे भी आपको पता चल जाएगा और ठीक से आप मेंटेन कर पाओगे। Maintain a good healthy lifestyle बहुत इंपॉर्टेंट है, वो एक्सरसाइज रेगुलर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और गर्मी के टाइम पे specially take plenty of fluid, मगर कॉफ़ी और चाय के अमाउंट कम रखना, फ्लूइड ज़्यादा इंटेक करना, क्योंकि कैफी सिर्फ कैफीन सिर्फ कॉफ़ी में ही नहीं होता, चाय में भी होता है, तो उसको कम कंज्यूम करना है, दैट्स इट. सो इससे आप बेहतर रहोगे। So that's all about hypertension, that's all about the hypertension और high blood pressure treatment, high blood pressure symptoms. तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें इस चैनल में, और बताइए कि और कौन सी वीडियो हम बनाएं। Thank you, bye.